Hi guys, welcome back to my channel. आज की वीडियो हमारी दिवाली स्पेशल है। आज हम बनाएंगे रंगोली, वो भी इस पुराने कार्डबोर्ड से। ये पुराना कार्डबोर्ड बॉक्स मेरे पास था, इसकी मैंने कुछ पीस कट किए हैं। इस तरह से मैंने चार चार पीस लिए हैं, दो शेप के और एक लिया है स्क्वायर। तो ये आप किसी भी साइज़ का ले सकते हैं। यहाँ पर मैं वॉल पुट्टी में थोड़ा सा फेविकॉल और पानी मिला के एक लिक्विड सा पेस्ट बनाया है। ब्रश की हेल्प से मैं सारे कट पीस के आगे पीछे इसको कर लिया है कंप्लीट। ये हो गया कवर। इसको अच्छे से ड्राई होने के बाद हम एक्रेलिक कलर का यूज़ करके डिज़ाइन बनाएंगे। क्योंकि मैंने जो शेप ली है एक स्क्वायर है, यहाँ पर आप अपनी मर्जी का कोई भी डिज़ाइन बना सकते हैं। बहुत हैवी डिज़ाइन हमें नहीं बनाना है। तो यहाँ मैंने बेसिकली शेप ली है और उसमें मैं डिफरेंट डिफरेंट कलर्स कर रही हूँ। यहाँ मैंने red, yellow, green, blue, pink, यही बेसिक कलर का यूज़ किया है अपनी पूरी रंगोली के लिए। तो जहाँ आप जो कलर करना चाहें वो आप कर सकते हैं। बस ये हमें ध्यान रखना है, बहुत हैवी डिज़ाइन हम नहीं बनाएंगे, सिंपल सी शेप्स बनाई हैं और क्योंकि हमें इसको आगे डेकोरेट करना है। ये पीस हमारा कंप्लीट हो गया है। अब नेक्स्ट स्टेप पर आते हैं। यहाँ पर जो मेरी पत्ती वाली शेप थी इसमें मैं कलर स्टार्ट कर रही हूँ। इसकी भी डिज़ाइनिंग देखिए मैंने बिल्कुल सिंपल लिया है। तो यहाँ पर हम ये पूरा कंप्लीट कर लेंगे। इसमें मैंने येलो, ग्रीन और पिंक कलर का यूज़ किया है। सेम डिज़ाइनिंग आप चारों कट पीस पे बनाइएगा और सेम कलर्स हमें चारों कट पीस पर करना है जो एक शेप के हैं। इसके बाद आते हैं हम नेक्स्ट पे। यहाँ पे जो ड्रॉप वाली शेप थी इसमें भी मैं वही कलर यूज़ कर रही हूँ, ग्रीन, येलो और जो बाहर वाला पार्ट है उसको मैं रेड करूँगी। बहुत ईजी है हमारा ये रंगोली बनाना। अब यहाँ पर जो डेकोरेशन है उसके लिए मैं वॉल पुट्टी की कोन का यूज़ कर रही हूँ। कोन मैंने ऐसे ही बनाई है, वॉल पुट्टी, उसमें थोड़ी फेविकॉल और बहुत हल्का सा हमने पानी मिला के एक अच्छी सी कोन तैयार कर ली है और उसी से मैं अपने सारे कट पीस के ऊपर डिज़ाइन बनाने वाली हूँ। तो ये आप कोन रेडी कर लीजिएगा और इसी से हम बनाएंगे डिज़ाइन। जो हमारा खालीपन था वो हमारा इसी डिज़ाइन के साथ कंप्लीट हो जाएगा। जो कट पीस मैंने बनाए थे उसमें जो भी डिज़ाइन है उसकी आउटलाइनिंग हम पहले वाइट कोन से कर लेते हैं और फिर बहुत हल्का हल्का डिज़ाइन बनाएंगे। इस डिज़ाइन भी हमें बहुत ज़्यादा हैवी नहीं बनाना क्योंकि इतना कलरफुल है ना, ये अपने आप में ही बहुत अच्छा लगता है। और जब हम इसको मिरर्स के साथ डेकोरेट करेंगे तो ये और भी ज़्यादा खूबसूरत लगेगा। पता है आपको इस तरह की रंगोली बनाने का सबसे बड़ा फ़ायदा क्या है? पहली बात तो ये है कि हम अभी से ये रंगोली बना सकते हैं, तो हमें दिवाली वाले दिन बाकी काम के साथ साथ रंगोली के लिए टाइम निकालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बस फटाफट से हम कट पीस लगाएंगे और हमारी रंगोली रेडी हो जाएगी। दूसरी बात कि हम ये रंगोली जहाँ मर्जी वहाँ शिफ्ट कर सकते हैं। अगर हमें लगता है कि इस पर्टिकुलर एरिया पे नहीं सूट कर रही है या फिर हमें कहीं और उसको मूव करना है तो हम इसको उठा के दूसरी जगह लगा लेंगे। और तीसरी बात, एक बार बनाएंगे और हर साल लगाएंगे। आप हर बार इस तरह से अलग अलग कट पीस से रंगोली बनाइए और आपके पास इतनी सारी रंगोली इकट्ठी हो जाएंगी। आप बस दिवाली वाले दिन फटाफट से निकालिए और लगा लीजिए।
यहाँ पर मैं मिरर का यूज़ करके जो रंगोली के हमारे कट पीस हैं उनको रेडी कर रही हूँ। तो जो डिज़ाइन मुझे अच्छा लग रहा है, जहाँ जो कट पीस मुझे अच्छा लग रहा है लगाने में, या जो मिरर्स मेरे पास जिस शेप के हैं वो मेरे जहाँ सूट कर रहे हैं मैं वैसे ही लगा रही हूँ। आपके पास जो अवेलेबल हो आप उनका यूज़ करके इनको कंप्लीट कर सकते हैं। साथ ही साथ एक और चीज़, यहाँ पर अगर आप चाहते हैं कि आप कोन का यूज़ नहीं करना तो कोन की जगह पर आप यहाँ पे लेस का या जो पतली वाली डोरी आती है उनका यूज़ करके भी अपने डिज़ाइन को आउटलाइन कर सकते हैं। वो भी बहुत अट्रैक्टिव लगता है। मैं भी सोच रही हूँ कि नेक्स्ट वीडियो में मैं प्लान करूँ कि अच्छे से लेस या फिर जो डोरी होती है उसको लगा के मैं अपनी रंगोली कंप्लीट करूँ। तो यहाँ पर मैंने देखिए डिफरेंट डिफरेंट शेप के लगाए हैं मिरर।
और देखिए हमारे इसी के साथ सारे कट पीस रेडी हो गए हैं। अब हम इनको करते हैं अरेंज। यहाँ पर जो मैं अरेंजमेंट कर रही हूँ उसे मैं डिफरेंट डिफरेंट पैटर्न पे बार बार बदलूंगी और इन्हीं छोटे से कट पीस से जो हमने ये भी बनाए थे इन्हीं को हम अलग अलग तरीके से लगाएंगे और हमारी एक अलग अलग डिज़ाइन की रंगोली रेडी हो जाएगी। तो यहाँ पर है हमारा सबसे पहला पार्ट। यहाँ पर मैंने जितने भी कट पीस बनाए हैं उन सबको मैं अरेंज कर रही हूँ, बहुत ईजी है। और यहाँ देखिए एक हमारा रेडी हो गया रंगोली डिज़ाइन। कितना ब्यूटीफुल रंगोली डिज़ाइन है। कुछ नहीं करना, बस कट पीस निकालो और फटाफट से रख दो। ये हो गया सेकंड पार्ट। यहाँ पर हमने कॉर्नर्स वाले पार्ट को हटा के दिए को दूसरी तरह से अरेंज कर लिया है। एंड now third part, इसमें हमने कट पीस को बेल की तरह लगाया है तो आप दीवार के कॉर्नर्स पर भी इसको सजा सकते हैं। ये फोर्थ पार्ट है, इसमें बेस वाला जो सेंटर वाला पार्ट है इसकी जगह पर हमने दिए रख लिए हैं। फाइव वाले पार्ट में हमने सिर्फ साइड वाले जो हमारे ड्रॉप वाले थे उनको यूज किया है। और ये हो गया हमारा सिक्स डिजाइन। तो यहाँ पे मैंने पत्ती वाली शेप नहीं यूज करी है, उसको कहीं और यूज कर लेंगे। और फाइनली हमने बनाया है इन्हीं कट पीस से दिया। तो आज की वीडियो अगर आपको यूजफुल लगी है तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you so much.